कभी आपने सोचा है कि अंतरिक्ष में जीरो ग्रेविटी रहती है, यानी हर चीज हवा में तैरती रहती है। ऐसे में आपके मन में सवाल आया होगा कि अंतरिक्ष यात्री टॉयलेट का इस्तेमाल किस तरह करते हैं और उनके लिए टॉयलेट किस तरह डिजाइन किया होता है। आइए जानते हैं इस वीडियो में। अब तो पृथ्वी से अंतरिक्ष में अंतरिक्ष यात्रियों का आना जाना लगा रहता है। पृथ्वी से बहुत से एस्ट्रोनॉट अंतरिक्ष में जा चुके हैं, जहां स्पेस सेंटर में कई तरह की खोज करते रहते हैं। हो सकता है कि आपने उन लोगों के वीडियो भी देखे होंगे और आपने गौर किया होगा कि वो जीरो ग्रेविटी वजह से हवा में तैरते हुए दिखाई देते हैं। वे जब चलते भी हैं तो उनके पांव नीचे की सतह से जुड़े नहीं होते हैं। लेकिन कभी आपने सोचा है कि अगर वे शौचालय का इस्तेमाल कैसे करते होंगे? आज हम आपको बताते हैं कि अंतरिक्ष में एस्ट्रोनॉट किस तरह से टॉयलेट का इस्तेमाल करते हैं और शौच के लिए उनके लिए क्या व्यवस्था होती है। कुछ साल पहले जब एस्ट्रोनॉट अंतरिक्ष में गए थे, तब उन्होंने इंटरनेशनल स्पेस सेंटर के बारे में बताया था। उन्होंने वहां कई वीडियो बनाए थे जिसके जरिए बताया गया था कि वो एस्ट्रोनॉट्स कैसे रहते हैं, कैसे सोते हैं और कैसे काम करते हैं। इस दौरान उन्होंने स्पेस में टॉयलेट इस्तेमाल करने के बारे में बताया था। अब एक खास तरह का टॉयलेट एस्ट्रोनॉट्स के लिए बनाया जाता है, जो दिखने में आम टॉयलेट की तरह होता है। ये शौचालय पूरी तरह से हैंडहेल्ड और फुट होल्ड है, जिससे उन्हें किसी तरह की दिक्कत ना हो, जहां वे बैठ भी सकते हैं और खड़े भी हो सकते हैं। अंतरिक्ष यात्री टॉयलेट का ढक्कन उठाते हैं और सीट पर बैठते हैं, ठीक वैसे ही जैसे आम शौचालय के लिए किया जाता है। ये खास वैक्यूम वाला टॉयलेट होता है जो हवा के जरिए आपके कचरे को एक टैंक में ले जाता है। साथ पेशाब के लिए भी एक खास तरह का पाइप होता है जो वैक्यूम पाइप की तरह होता है और एस्ट्रोनॉट पेशाब के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। बता दें कि अंतरिक्ष में यूरिन और शौच के लिए अलग अलग टॉयलेट होते हैं। यूरिन को अलग टैंक में रखा जाता है, जहां उसे रिसाइकिल करके पीने के काम में भी लिया जाता है। दरअसल अंतरिक्ष में टॉयलेट जाना काफ़ी मुश्किल का काम होता है और यह प्रक्रिया के आधार पर ही इस्तेमाल करना होता है। पहले अंतरिक्ष यात्री खास तरह के एक पाउच का इस्तेमाल करते थे, जिस टॉयलेट के इस्तेमाल के वक्त पीछे बांधना पड़ता था। इसके बाद खास तरह का टॉयलेट बनाया गया जिसने अंतरिक्ष यात्रियों को पाउच से मुक्ति दिलाई। लेकिन यह टॉयलेट भी सफाई और यूरिन डिस्पोज आदि के लिए परफेक्ट नहीं था। इसके बाद जब महिलाएं भी अंतरिक्ष में जाने लगीं तो टॉयलेट की खास व्यवस्था की गई और जीरो ग्रेविटी के आधार पर बनाए गए इन टॉयलेट का अब इस्तेमाल किया जाता था।